नमस्कार दोस्तों सत्पूरिया किलास इसमा आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं RRB NTPC 2024 वाकेंसी के बारे में आज हम इसमें बात करेंगे 8113 पोश्ट पर कुल कितने फोर्म यहां पर बरे जा चुके हैं है अक्टोबर तक कुल कितने फोर्म बरे जा चुक जुके हैं यहां पर Thank कोन सी category के लिए सबसे बैज जून कोन सा है डेंजर जून के बारे में बात करेंगे टोटल फोर्म यहां पर कितने July 2019 की कटोफ यहां पर कितनी ऐइती लेवल फाइप और लेवल 75.2 ST की सबसे कम यहाँ पर रही थी 11.1 CBT1 2019 की कटोफ पर Level 5 और Level 6 की Mumbai की बात करें Mumbai में 827 वेकंसी है 3,27,637 यहाँ पर टोटल फॉर्म अपलाई हो चुके है General category की सबसे High cutoff गई थी 67.5 और ST की यहाँ पर 49 रही थी तो ST के लिए यहाँ पर यह सेफ जोन हो सकता है भुवनेस्वर की बात करें भुवनेस्वर में 788 वेकंसी थी 2,85,721 टोटल फॉर्म अपलाई हो जनरल केंडिडेट की कटोफ काफी हाँ गई थी और यहाँ पर ST की 50.1 बिलासपूर में 629 वेकंसी पर जनरल केटेगरी कटोफ कम गई थी और यहाँ पर ST की भी कम गई थी पिछले जोन के मुकाबले एमदाबाद में 516 वेकंसी पर 2,58,237 टोटल फॉर्म अपलाई हो चुके हैं जनरल केटेगरी की कटोफ 34.1 हाई गई थी और यहाँ पर ST की 56.7 गई थी बैंगलोरू की बात करें बैंगलोरू में 496 वेकंसी पर 2,5,679 टोटल फॉर्म फिल अप हुए थी जनरल केटेगरी की कटोफ 77.4 और यहाँ पर ST की 55.8 तो यहाँ पर OBC की भी अच्छी खासी कटोफ गई थी सिखंदाबाद की कटोफ जनरल की 34.1 और यहाँ पर ST की 57.6 और यहाँ पर SC की भी 61.5 गई थी यहाँ पर चेननी बोर्ड की बात करें 436 वेकंसी पर 1,98,657 यहाँ पर टोटल फॉर्म अपलाई हो चुक है जनरल केटेगरी की कटोफ यहाँ पर कम गई थी पिछले और बोर्ड के मुकाबले और ST की यहाँ पर 49 गई थी और EWS की यहाँ पर काफी सेब जोन में था EWS की 99.5 रही थी चेन्डिगड में यहाँ पर 410 वेकंसी थी और यहाँ पर 2,65,399 टोटल फॉर्म अपलाई हो चुक है चेन्डिगड की कट ओफ हमें सा हाई जाती है और यहाँ पर इस बार भी चेन्डिगड की कट ओफ हाई रहने वाली है ST की 59.9 सभी केटेगरी की कट ओफ यहाँ पर चेन्डिगड की हाई रहती है अभी तक जन्डिगड की कट ओफ काफी हाई रही थी जबकि ST की थोड़ी सी लो गई थी तो परियाग राज और चेन्डिगड की कट ओफ हमेसा हाई रहती है मालदा में 198 वेकेंसी पे 1,67,949 टोटल फॉर्म अपलाई हो चुक है जन्रिग की कट ओफ भी यहाँ पे काफी हाई गई थी अब यहाँ पर बात कर लेते हैं तिरुवंद पूरम की तो तिरुवंद पूरम में अगर यहाँ पे देखें टोटल वेकेंसी यहाँ पे 114 है 114 पे 115,339 टोटल फॉर्म अपलाई हो चुक है जन्रिग की कट ओफ यहाँ पे थोड़ी कम गई थी जबकि EWS की यहाँ पे कट ओफ काफी कम गई थी तो EWS की कट ओफ यहाँ पे 40.1 रही थी और ST की 9.2 यहाँ पे बोपाल में देख लेते हैं 1155 वेकेंसी पे 112,487 टोटल फॉर्म अपलाई हुए है जन्रिग केटिगरी कट ओफ हाई गई थी जबकि यहाँ पे EWS की काफी कम गई थी जम्मू में 145 वेकेंसी पे 1,85,928 फॉर्म अपलाई हो चुक है जन्रिग केटिगरी कट ओफ फिर से यहाँ पे हाई रही थी और ST की यहाँ पे कम रही थी OBC की हमेशाई लगबग बरावर रहती है जन्रिग के अजमेर में 132 वेकेंसी पे 1,67,660 फॉर्म अपलाई हो चुक है जन्रिग केटिगरी की कट ओफ काफी हाई रही थी यहाँ पे अजमेर बॉर्ड से और यहाँ पे ST की भी काफी हाई रही थी OBC EWS सभी की अजमेर बॉर्ड में गुरकपुर में 139 वेकेंसी पे 22,368 फॉर्म टोटल अपलाई हो चुक है और यहाँ पे अजमेर में जन्रिग केटिगरी कट ओफ कम रही थी और यहाँ पे EWS की भी काफी कम रही थी पटना में 111 वेकेंसी पे 113,651 टोटल फॉर्म अपलाई हो चुक है पटना में यहाँ पे कट ओफ काफी हाई रही थी जन्रेल केटिगरी की और यहाँ पे OBC EWS SCHT सभी की सिलिकुडी में 40 वेकेंसी पे 99,399 टोटल फॉर्म अपलाई हो चुक है जन्रेल के टोफ 62,7 और हैश्टी की यहाँ पे 40 अगर यहाँ पे बात कर लेते हैं जो टोटल फॉर्म की बात करें तो 6 अक्टूबर तक टोटल फॉर्म जो भरे जा चुक है 30,62,587 लगबग तक